हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे टेक न्यूज़ चैनल पे। चलिए इस वीडियो का शुभारंभ करते हैं। Samsung Galaxy Z Fold 3 और Z Flip 3 India में जल्द ही लॉन्च होने वाला है। Samsung Galaxy Z Fold 3 India में आसपास एक लाख तेईस हज़ार में आ सकता है और Z Flip 3 लगभग सेवेंटी सेवन थाउजेंड में इंडिया में आ सकता है। और गैलेक्सी वॉच 4 और गैलेक्सी बड 2 इंडिया में जल्द ही लॉन्च होने वाला है। चलिए चलते हैं सेकंड टेक न्यूज़ पे। वीवो वी ट्वेंटी थ्री और वी ट्वेंटी थ्री प्रो और वी ट्वेंटी थ्री ई इंडिया में लिस्ट हुआ है और वो इंडिया में जल्द ही लॉन्च होने वाला है। चलिए चलते हैं थर्ड टेक न्यूज़ पे। Poco F three G T India में जल्द ही लॉन्च होने वाला है और उस मोबाइल में फ्रेम मेटल होने वाला है और बैक ग्लास के साथ हो सकता है और इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 12000 जो कि एक फाइव जी प्रोसेसर के साथ आने वाला है। चलिए चलते हैं फोर्थ टेक न्यूज़ पे। Oneplus Nord 2 जो Poco F three G T का टक्कर देने के लिए आ रहा है, इंडिया में 22 जुलाई को लॉन्च होने वाला है और उसमें 6.43 इंच का 90 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले हो सकता है। चलिए चलते हैं फिफ्थ टेक न्यूज़ पे। iQOO 8 चाइना में अगले मंथ ही लॉन्च होने वाला है। चलिए चलते हैं सिक्स्थ टेक न्यूज़ पे। Realme बुक मतलब Realme लैपटॉप इंडिया में अगस्त में ही लॉन्च होने वाला है। इसमें I three, I five eleventh generation का चिपसेट मिल सकता है और उसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर भी होगा, विथ विंडोज़ 11 के साथ आएगा और इंडिया में 40,000 के आसपास हो सकता है। चलिए चलते हैं सेवेंथ टेक न्यूज़ पे। ओप्पो ने प्री रिसर्च टीम अनाउंस कर दिया है सिक्स जी के लिए और वो फाइव जी से बहुत स्पीड होने वाला है। चलिए चलते हैं एट्थ टेक न्यूज़ पे। बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया क्राफ्टन ने एक पिक शेयर किया है, उसमें 34 मिलियन रजिस्टर कर चुके हैं और 16 मिलियन डेली एक्टिव प्लेयर्स है और 2.4 मिलियन पीक करंट प्लेयर्स है सिर्फ एक वीक में। और बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया में सीजन 20 इंडिया में 14 जुलाई को आने वाला है। चलिए चलते हैं एट्थ टेक न्यूज़ पे। Redmi Note 10 5G India में 20 जुलाई को लॉन्च होने वाला है और MediaTek Dimensity 700 के साथ होगा जो कि एक 5G processor है। चलिए चलते हैं नाइन्थ टेक न्यूज़ और लास्ट टेक न्यूज़ पे। According to digital chart station Redmi K50 जल्द ही लॉन्च होने वाला है ग्लोबली। इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।